ने बगलादेश के मुझे पर प्रत्याश आपने गताल बुरा है और कोई पक्स ने इंडिकर बंदन ने कुछ ने ने आप देख सकते हैं जब सवरुदली बैठक बुलाई गई थी बगलादेश के मुद्धे पर जिस पे परदान मंत्री के नितरुत में असमें परदान मंत् थे, विदेश मंत्री थे इन लोगों ने बात रखी उस पे राहुल जी गए थे और राहुल जी ने पूरी बात रखी राहुल जी ने कहा भी कि सब्धा सरकार क्या कर रही हैं वहां के हिंदू के रक्षा करने के लिए और स्वयम प्रदान मंत्री जी जो इनके अधिस्टाम वो मिटिंग बुलाईगे ति स्वयम वो गायब थे उसके बारे में इनको इस पर्दान मंत्री को कि सिख फसीना जी कहा है हिंदुस्तान में हैं गाजियाबाद के एरबेस पे हैं या कहीं बाहर चली गए यह तो पूरे देश ने देखा, पूरी दुनिया ने देखा कि उनकी राष्टी सलाकार उन से मिले और उनको यहाँ पसर छण दिया पूरे प्रक्राव में पुरुसी देश ने जो बुरा है हिंदियों को जो अट्याचार हो रहा है अट्याचार हो रहा है हिंदू बारडर पर आकर सरन मांग रहे हैं इधर योगी जी बोल रहे हैं कि हम हिंदूं की रक्षा करने के लिए खड़े हैं यहाँ पर बोल रहे हैं उनका वैयार मैंने पढ़ा यह उध्याँ में क्वेल चुनाओं के लिए वोट लेने के लिए उप चुनाओं में और एक तरफ हिंदू सरणा थी वहाँ पर बिचारे अपनी जानमाल की गुहार कर रहे हैं बियसर उनको रोक रही है अरे उनको अगर वो दिक्कत परिशानी है तो उनको सरणा दीजिए आप हिंदू की रक्षा की बात करते हैं तो उनको सरणा दीजिए उनको उनकी मदद करिए और उनके साथ खड़े हुए और सरकार को चितावनी दीजिए जो बड़ी बड़ी बात बोलते हैं ये लोग जमीन पर कुछ नहीं कर पा रहे है परोशी देश में हिंदू करिषान है और यहां पर भार सरकार का जो इस्टेंड है किस तरह रहे हैं लचीला स्टेंड है कोई किस्टेंड है बिलकुल इनको वहां मजमूती से चेतावनी देनी चाहिए है वहां की सरकार को कि अगर नहीं रुकेगा तो हम इस पे फिर कड़ा रुक अक्तियार करेंगे और निश्ची तोर से उस पे आगे की कारवाई सबसे बात करके आगे की नड़े लेना चाहिए कि इस पे क्या करना है क्योंकि इस तरह का त्याचारा नया है तत्काल बंद करें तत्काल बंद होना चाही है, यह छीजें खराब हो रही है और इस पर केंदर सरकार को, मुदी जी को जो बड़ी बड़ी बात बोलने वाले यह लोग है कि युल हिंदुतु की बात करने वाले स्टेंड नहीं ले रहे हैं टेंड लेना चाहिए और डटकर खड़ा होना चाहिए और वहां हिंदू समाज की रक्षा करने के लिए इनको आगया आना चाहिए कुछ लोग कर रहा है कि बारत में भी बंगलाजीस की सिती आस्ति है देखिए वो सिती पर सिती जो आएगी तब दिखा जाएगा वर्तमान की जो सिती है जहां पर आपके लोग सताय जा रहे हैं जहां परशान किये जा रहे हैं किवल जूटी बात ना बोलकर उनको पूनकी मदद करिए उनके सरनार्थियों को सरन दीजिए, उनकी रक्षा करिए, उनके साथ पूरी मुस्तेदी और डटकर खड़े रहे निशित तोर से पूरा देश यह ची देख रहा है बंगाल में एक याप्टर के साथ रूपी भेट गुआ है और इक वहापे आप तुपान बचा हुआ है किस तरह की अलुगोस पूरी तरीके से पूरे मैं समझ कहना चाहूंगा बंगाल हो चाहे वो उत्तर प्रदेश हो कहां अब उठा कर आप देख सकते हर जगा त्याचारा नया बढ़ा रहा है कहीं बाकी नहीं है जहां पर इस तरह के दरिंदे हैं जिस जगह पर ऐसी घटनाएं घट रही हैं उनके खिलाब कठोरतम कारवाई करने चाहिए उनको फासी देनी चाहिए उनके उपर कारवाई करनी चाहिए ऐसे लोग हैं जो डॉक्टर के साथ ऐसा किया, आम लोगों के साथ ऐसा लोग कर रहे हैं वो पूरी तरीके से वो आमानुवी करेते हैं, वो गलत लोग हैं, उनके खिलाफ फासी की सजा होने चाहिए उत्तबरेस में अपरादियों पर लगाम लगने का दावा, लगाने का दावा उत्तबरेस सरकार की उत्तब कर रही है यह सब देखिये नाटक बाजी है, यह सब केवल केवल और इस्टेंट बाजी है दबाव बनाकर उसको थाने में सिरिंडर कराना, यह सब को यह लेकि एक जो प्र लिए इससे सुधार नहीं हो रहा है आप देखिये जब तक पुलिस परसासान, आप देख रहे हैं कि पूरा पुलिस परसासान उत्तबरेस का परस्टाचार में लिपत है आपने देखा भी बलिया का मामला, देखा भी आपने लखनो के कही जगा के मामले, एस्तर की चीज़ें जो सामने आ रहे हैं इस परसासर का कोई नियंतरा नहीं रह गया और पूरी तरीके से अब ठाना का थाना सस्टेंड हो रहा है पहले कभी ऐसा होता था, अब सिपाही को पकड़ने के लिए अधिकारी जा रहे हैं, एडीजी जा रहे हैं, सुची ऐसा कभी नहीं हुआ था, पहली बार ऐसा हो रहा है, कि जब पुलिस के उपर ही नहीं इंतरण नहीं रहा गया, तो कानून कहां से सुधरे हैं, कानून पर वो क्यों पर क्यों क्यों पर्षान हुई क्यों ऐसा करने के लिए बात दे वी इसको भी जाना चाही है जा रहा है और पुरी तरीके से इनके मंतरी और इनके लोगों ने कहा है कि पूरी तरिके से तस्हील में ठानों पर दलाल हावी है पूरी दलाली चल रही है ये पूरी सरकार में दलाल सिस्टम हावी है दलाली का काम कर रहा है